क्वेश्चन नंबर 12 आपसे कहता है कि एक हाइड्रोजन एटम है in a state having a binding energy of 0.85 electron volt, यानी कि एक ऐसी स्टेट में है जहां पे यदि उसको 0.85 एनर्जी वोल्ट, अ, इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर एनर्जी दी जाती है तो वो इनफाइनाइट पे पहुंच जाता है, इनफाइनाइट पे पहुंच जाता है। Makes transition to a state with excitation energy 10.2 electron volt. अब एक्साइटेशन एनर्जी का मतलब क्या होता है? यदि सिर्फ और सिर्फ एक्साइटेशन एनर्जी लिखी है, इसका मतलब है कि ग्राउंड स्टेट से उसे एक्साइट करने में जितना एनर्जी लगता है उसे एक्साइटेशन एनर्जी कहते हैं। तो ग्राउंड स्टेट से 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी देने पर वो जिस स्टेट में जाएगा उस स्टेट की एक्साइटेशन एनर्जी कहलाती है। समझ में आया? और मैं आपको समझाता हूं कैसे एक्साइटेशन एनर्जी क्या है। तो यहां पे आपके सामने हाइड्रोजन का एनर्जी लेवल्स बताया हुआ है। ये ग्राउंड स्टेट है, यहां पर जो टोटल एनर्जी होती है इलेक्ट्रॉन की वो minus of thirteen point six electron volt होती है। तो एक्साइटेशन एनर्जी जो है, पहली बात तो ये है कि ये एक्साइटेड स्टेट के लिए ही डिफाइन होती है, यानी ग्राउंड स्टेट के लिए नहीं बताते हैं, नहीं डिफाइन करते हैं, लेकिन first excited state, second excited state, third excited state, इन सब के लिए ये एनर्जी डिफाइन होती है। तो यदि मैं बात करूं इस एनर्जी स्टेट की कि इसके लिए एक्साइटेशन एनर्जी क्या होगा, तो एक्साइटेशन एनर्जी, एनर्जी का मतलब ये हुआ कि ग्राउंड स्टेट से इलेक्ट्रॉन को यहां पर जंप कराने के लिए कितनी एनर्जी की आवश्यकता है। तो मैं इसमें माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स में मान लीजिए एक्स यहां पे अमाउंट जोड़ देता हूं, जिससे वो पहुंच जाए कहां, इस एनर्जी स्टेट में माइनस थ्री पॉइंट फोर। तो यहां से एक्स की वैल्यू आपको मिल जाती है 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर। इसका मतलब ये है कि इस एनर्जी स्टेट का जो एक्साइटेशन एनर्जी है that is 10.2 electron volt, यानी इतना एनर्जी इसको सप्लाई करने पर इलेक्ट्रॉन को वो यहां से यहां आ जाएगा, आ जाएगा। तो हमसे वही पूछा गया है कि यार इस एनर्जी स्टेट में आ जाता है इलेक्ट्रॉन, ऐसी एनर्जी स्टेट में आ जाता है इलेक्ट्रॉन जिसका एक्साइटेशन एनर्जी 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, यानी कि हमें लास्ट वाला एनर्जी स्टेट मिल चुका है, n is equal to 2 है, और एक हमें ऐसा एनर्जी स्टेट और ढूंढना है जिसका बाइंडिंग एनर्जी 0.85 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, यानी कि ऐसा एनर्जी स्टेट जिसमें इलेक्ट्रॉन को 0.85 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी देने पर वो पहुंच जाए भगवान के पास। तो मैं कह सकता हूं कि n is equals to 4 is that energy state, because यहां पर इलेक्ट्रॉन की एनर्जी होती है माइनस ऑफ 0.85 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब इसको यदि हम 0.85 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी दे देंगे तो क्या होगा कि ये इनफाइनाइट पर पहुंच जाएगा और इसकी टोटल एनर्जी कितनी हो जाएगी बेटा, जीरो के बराबर इसकी टोटल एनर्जी हो जाने वाली है। समझ में आया? E is equal to 0 आपको यहां से मिल जाएगा।
तो यहाँ पे हमें मिल चुके हैं दो energy level n is equal to four से n is equal to two. यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, यहाँ फोटोन, इलेक्ट्रॉन जो है ट्रांजिशन वहां पे हो रहा है। Identify the quantum numbers n of the upper and the lower energy level. तो यदि अपर एनर्जी लेवल की बात करें, upper energy level is n is equal to four, और यदि लोअर एनर्जी लेवल की बात करें तो वो है n is equal to two. ठीक है, तो पहला पार्ट हमने यहाँ पे निपटा दिया है। और दूसरे पार्ट की यदि बात करें, find the wavelength of the emitted radiation. तो इस तरह के जो ट्रांजिशन में वेवलेंथ निकलने वाली है वो आपको बतानी है कितनी होगी, वो बतानी है आपको कितनी होने वाली है। ठीक है, तो हम जानते हैं वेवलेंथ का formula one upon lambda is equal to R Z square one upon N one square minus one upon N two square. यदि इसमें आपको कभी कंफ्यूजन हो कि ये एन वन स्क्वायर क्या है, एन टू स्क्वायर क्या है, तो बस आपको ये ध्यान रखना है कि ये पॉजिटिव हमें आंसर मिलना चाहिए, ये सब पॉजिटिव है तो यहां पर भी हमें पॉजिटिव मिलना चाहिए। कुछ भी लिख दीजिए यहाँ पे, इस वैल्यू को चाहे यहां लिख दो चाहे यहां लिख दो, जो भी आंसर आएगा उसको पॉजिटिव बना देना है ना। या फिर आप कर सकते हैं कि यहाँ पे छोटा वाला यहाँ पे बड़ा वाला नंबर, because हम लैम्डा निकाल रहे हैं तो आंसर पॉजिटिव आना चाहिए। तो ऐसे भी आप सोच सकते हैं। So one upon lambda is equal to R Rydberg's constant 1.01 into ten raise to the power seven metre inverse इसकी वैल्यू होती है। Z जो है हाइड्रोजन एटम की बात कर रहे हैं वन स्क्वायर और one upon four minus one upon sixteen. तो यहां से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं wavelength of the emitted radiation, तो आपको आंसर जो है यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, इसको आप सॉल्व कर लीजिए फर्दर, आपको आंसर यहाँ पे मिल जाने वाला है। एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आपके लिए मैं लाया हूँ। तो सबसे पहला अनाउंसमेंट है कि 22% डिस्काउंट यहाँ पे आपको मिलने वाला है। 2022 में 22% डिस्काउंट आपको मिलेगा Unacademy Subscription पर। बस आपको कोड जो है अप्लाई करना है NKC sir live. Code को भूलना नहीं है, दिमाग में एक ही चीज़ रहनी चाहिए, NKC sir live code लगाना है, 22% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। उसके बाद Unacademy Prodigy जो है वो हो रहा है 23 जनवरी को और 10 ए एम ऑनवर्ड्स। इसमें क्लास सेवेंथ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ जो जेई के एस्पिरेंट्स हैं, जो नीट के एस्पिरेंट्स हैं क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के, वो स्टूडेंट्स भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और इसमें आपको ढेर सारी स्कॉलरशिप और ढेर सारे जो प्राइजेस हैं आपको मिलेंगे और 20 लाख का जो है कॉलेज ग्रांट भी आपको मिल सकता है। आपको कोड इस्तेमाल करना है NKC sir live, यदि इसमें आपको एनरोल करना है फ्री में, तो फ्री में एनरोल करने के लिए NKC sir live code आपको यहाँ पे इस्तेमाल करना है। पहला जो प्राइस है इसमें वो मैकबुक है, आईफोन सेकंड और थर्ड को, और आईपैड, इको डॉट और अमेजॉन के वाउचर्स यहाँ पे मिलने वाले हैं और स्कॉलरशिप भी इसमें यहाँ पे इंक्लूडेड है।
और कुछ Batches की यहाँ पे इंफॉर्मेशन है कि Batches जो है 5 जनवरी से स्टार्ट होने जा रहे हैं। 3 Batches हैं यहाँ पे। ये jee main और एडवांस 2023 में जिनको देना है क्लास 11th के बच्चे, उनके लिए होने वाला है। और ये एक रैपिड रिवीजन जो है, क्विक रिवीजन बैच है जो jee 22 में देने वाले हैं। और जो क्लास 11th के बच्चे हैं jee main और एडवांस 2023 को टारगेट कर रहे हैं, तो उनके लिए बैच 5 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। इस बैच के जो हाईलाइट्स हैं यहाँ पे लिखे हुए हैं कि क्लास 11th का रिवीजन भी होगा और क्लास 12th के लिए भी प्रिपेयर करवाया जाएगा, है ना। और यहाँ पे टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाएँगे इन सारे Batches में, और बैकलॉग का कवरेज भी यहाँ पे होने वाला है, और जो बेस्ट अप्रोचेज हैं वो आपको यहाँ पे सिखाई जाएँगी। तो आप इन Batches में इनरोल कर सकते हैं। कोड आपको अप्लाई करना है NKC sir live. All India mock test series जो है jee 2022 के लिए जो बहुत ही नज़दीक है, और टेस्ट सीरीज जो है 9 जनवरी को होने वाली है स्टार्ट, और यहाँ पे हर संडे होने वाली है 2 से लेके 5 बजे तक, दोपहर के 2 बजे से शाम को 5 बजे तक ये टेस्ट सीरीज होने वाली है। इसमें jee main लेवल के जो क्वेश्चंस हैं जो टॉप एजुकेटर्स ने बनाए हैं वो आपको मिलने वाले हैं, और इनके सॉल्यूशंस और आपकी डिटेल एनालिसिस रिपोर्ट जो है आपको दी जाएगी। बस आपको क्या करना है, आपको एनरोल करना है इसमें और कोड इस्तेमाल करना है nkc sir live. और यदि आप इस टेस्ट में अच्छा परफॉर्म करते हैं तो आपको स्कॉलरशिप जो है वो भी मिल सकती है। ठीक है, सवाल है हमारे पास कुछ ऐसा, क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 हो सकता है काफी सारे लोगों का डाउट हो, मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर देता हूँ। A gas of hydrogen like ion, एक गैस है और वो हाइड्रोजन लाइक आयन से बनी हुई है, यानी कि उसमें सिंगल इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, सिंगल इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। हो सकता है वो हीलियम प्लस हो, हीलियम प्लस हो, हीलियम 2 प्लस हो, लिथियम 3 प्लस हो, ऐसे बेरिलियम का भी हो सकता है और भी कुछ भी हो सकता है। Is prepared in a particular excited state A, उसको, उसके इलेक्ट्रॉन को एक्साइट कर दिया जाता है, कहा कह रहे हैं it emits photons having wavelength equal to the, ये एमिट करते हैं फोटॉन जिनकी वेवलेंथ है equal to the wavelength of first line of Lyman series together with photons of 5 other wavelength. Identify the gas, इस गैस को हमें आइडेंटिफाई करना है और फाइंड करना है कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर स्टेट का क्या है। तो ये दोनों ही सवाल जो हैं हम सॉल्व करेंगे। पहले हम ये भी देखेंगे कि गैस कौन सी है और हम ये भी देखेंगे कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या है। तो हमें सबसे पहले यहाँ पे बात करें, दिया हुआ है कि 5 अदर वेवलेंथ निकलती हैं और एक और तरह का वेवलेंथ निकलता है जो first line of Lyman series के बराबर वेवलेंथ रखता है। यानी कि जो total number of different wavelength की यदि बात करूं, total number of different wavelength, different wavelength कितनी है बेटा? सिक्स है, सिक्स है। समझ गए ना कि वेवलेंथ क्यों कह रहे हैं, डिफरेंट वेवलेंथ क्यों कह रहे हैं, वेवलेंथ कहां से आई, वेवलेंथ का जिक्र कहां से आ गया, वेवलेंथ तो वेव्स में पड़ा था। तो आप समझिए कि जो फोटॉन्स होते हैं वो फोटॉन्स जो है वो ड्यूअल करेक्टर शो करते हैं, ड्यूअल करेक्टर शो करते हैं। वो वेव्स भी होते हैं और वो पार्टिकल नेचर भी शो करते हैं। आपने हमें अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से हम उनका जो भी करेक्टर हमें सूट करता है वही हम यूज़ कर लेते हैं। कभी कह देते हैं पार्टिकल की तरह बिहेव कर रहे हैं और कभी कह देते हैं वेव की तरह ये बिहेव कर रहे हैं। तो ये फोटॉन का वेवलेंथ है। अब फोटॉन क्यों आ रहे हैं? फोटॉन इसलिए आ रहे हैं बिकॉज जब इलेक्ट्रॉन एक एक्साइटेड स्टेट से दूसरी नीचे लोअर एनर्जी स्टेट में आता है तो उन दोनों एनर्जी लेवल के एनर्जीज के डिफरेंस के बराबर का एक फोटॉन निकल जाता है। तो यहाँ पे मैक्सिमम छः तरह के हमें मिल सकते हैं, क्या फोटॉन मिल सकते हैं, छः तरह की डिफरेंट वेवलेंथ मिल सकती हैं। तो यहाँ पे मैं फॉर्मूला इस्तेमाल करूंगा n n minus one divided by two. ये maximum number of spectral lines का फॉर्मूला है कि इतनी मैक्सिमम स्पेक्ट्रल लाइंस निकल सकती हैं यदि फाइनल हम ग्राउंड स्टेट पर आ रहे हैं तो। This is equals to six. So n into n minus one is equals to twelve. Twelve को लिख सकते हैं फोर इंटू थ्री। तो भैया ये फोर है, ये थ्री हो गया, तो एन की वैल्यू आ गई आपके पास फोर के बराबर। यानी कि ट्रांजिशन हो रहा है बेटा n is equal to four से n is equal to one में, और यहां बीच में होगा n is equal to three और यहां होगा आपके पास n is equal to two. तो ढेर तरह की, ढेर सारी तरीके की वेवलेंथ यहां से निकल सकती हैं। टोटल सिक्स तरह की वेवलेंथ यहां पे निकल सकती हैं। समझ गए। अब ये कह रहे हैं क्या कि जो एक वेवलेंथ है ना, उनमें से एक जो वेवलेंथ है वो first line of Lyman series के बराबर वेवलेंथ रखती है। अब first line of Lyman series की बात करें यदि हाइड्रोजन में, तो first line of Lyman series होता है ये, first line of Lyman series, first line of Lyman series, first line of Lyman series. अब इसके वेवलेंथ की यदि बात करें बेटा, इसके वेवलेंथ की यदि बात करें तो वेवलेंथ आएगा एनर्जी से। तो मैं ये कह सकता हूं सिंपली कि जो हमारे पास, अच्छा एक सेकंड रुकिए, हाँ मैं ये कह सकता हूं कि जो एनर्जी डिफरेंस इनमें है वही एनर्जी डिफरेंस इस गैस के किन्हीं दो एनर्जी लेवल्स के बीच में रहा होगा। देखिए लाइमन के फर्स्ट लाइन जैसा, लाइमन के फर्स्ट लाइन जैसा वेवलेंथ हमें चाहिए, तो इन दोनों एनर्जी लेवल के एनर्जी डिफरेंस के बराबर एनर्जी का डिफरेंस उन दोनों लेवल्स का होना चाहिए इस गैस में। बात आ रही समझ में? हमारे पास दो कंटेस्टेंट कौन-कौन से हैं, दो कंटेस्टेंट कौन-कौन से हैं? हमारे पास है एक हाइड्रोजन, एक हमारे पास है गैस।
तो हाइड्रोजन के n is equal to two और n is equal to one के बीच में एनर्जी का डिफरेंस कितना होता है, 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इस गैस के किन्हीं भी दो एनर्जी लेवल्स जो n is equal to four और 1 के बीच में कोई भी दो एनर्जी लेवल्स हो सकते हैं, कोई भी दो एनर्जी लेवल्स हो सकते हैं, वो लेवल का डिफरेंस आना चाहिए 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर। तो हम कह सकते हैं कि भाई इनके डिफरेंस 10.2 है, तो इनके भी किन्हीं भी दो एनर्जी लेवल का डिफरेंस 10.2 है, तो वहां से भी हमें एक बराबर वेवलेंथ का फोटॉन निकलने वाला है, बराबर फोटॉन का वेव, वेवलेंथ का फोटॉन निकलने वाला है। तो हमें पहचानना है कि कौन सा गैस हमारे पास है ये। अच्छा, एक चीज और हमने पहचान लिया ऑलरेडी कि यहाँ पे n is equal to four जो है हमारी एक्साइटेड स्टेट का प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, तो हमें लास्ट वाला पार्ट तो समझ में आ ही गया है कि n is equal to four हमारा आंसर है। अब ये गैस को आइडेंटिफाई कैसे करें, गैस को आइडेंटिफाई कैसे करें, तो इसके लिए हमें यहाँ पे हीलियम जो है इससे नेक्स्ट और लिथियम जो है हमें एक एक करके ट्राई करना होगा, क्या ये हीलियम हो सकती है क्या। और जैसे आप ट्राई कर रहे होंगे आपको एक समझ में आएगा कि अच्छा ये यहां पर हो रहा है। तो यहां पर मैं देख रहा हूं कि पहले तो कि हाइड्रोजन तो नहीं, पहले देख लेते हैं कि हाइड्रोजन तो नहीं है। तो यहां हमारे पास हाइड्रोजन का एनर्जी लेवल डायग्राम बना हुआ है, ये हमारे पास n is equal to one है, ये हमारे पास n is equal to four है। तो बेटा ये देखिए कि किन्हीं भी दो एनर्जी स्टेट्स का डिफरेंस 10.2 तो नहीं है। अब यहां का तो है सर, कोई और, क्या यहां का और यहां का 10.2 आ सकता है? नहीं आएगा। यहां का यहां का 10.2 आ सकता है? नहीं आएगा। कहीं का कहीं का 4 और 1 के बीच में जो एनर्जी लेवल्स हैं, this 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 and this, इनमें किन्हीं दो का एनर्जी डिफरेंस 10.2 आ सकता है? तो हमारा जवाब होगा नहीं आ सकता है, नहीं आ सकता है 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। आप चाहे करके देख लीजिए। अब यदि बात करें हीलियम की, हीलियम की यदि बात करें तो हीलियम का n is equal to four हमारे पास है, ये n is equal to one है हमारे पास, इसका एनर्जी है माइनस ऑफ 54.4, ये हमारे पास minus of 13.6, minus of 6.0, minus of 3.4। तो ध्यान से देखिए बेटा, ये माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स और माइनस थ्री पॉइंट फोर का एनर्जी डिफरेंस 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, और यहां पर भी माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स और माइनस थ्री पॉइंट फोर का एनर्जी डिफरेंस 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। तो मैं कह सकता हूं कि भैया हीलियम में n is equal to four से n is equal to two का जो ट्रांजिशन होगा उसमें एनर्जी का डिफरेंस होने वाला है 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इसका मतलब है कि इसमें जो वेवलेंथ निकलेगी, इसमें जो फोटॉन निकलेगा उसका वेवलेंथ हाइड्रोजन के लाइमन सीरीज में जो पहली लाइन है उसके लैम्डा के बराबर होने वाला है। शब्द जो है बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो रहे हैं, तो आप इस वीडियो को, इस क्वेश्चन को दोबारा भी सुन सकते हैं। समझ में आ गया होगा वैसे एक बार में ही, लेकिन फिर भी आप चाहें तो दोबारा सुन सकते हैं।
तो हमें यहाँ पे हीलियम में समझ में आ चुका है। अब सवाल आएगा सर ये तो लिथियम में भी हो सकता है। लिथियम में होगा, लेकिन वो हमारा higher energy state n is equal to four से पार जा सकता है, तो वो इसके अलावा जो है आंसर नहीं आएगा। आप लिथियम में करके देख लेना, लिथियम में जो एनर्जी का डिफरेंस है वो फोर तक के एनर्जी लेवल्स का नहीं आएगा। फोर से ऊपर के एनर्जी लेवल्स का डिफरेंस टेन पॉइंट टू आ सकता है, लेकिन हमने कह रखा है कि हमें टोटल स्पेक्ट्रल लाइंस जो हैं टोटल छह के बराबर मिलती हैं। तो हमें इस बात का भी ध्यान रखना है कि जो एनर्जी लेवल्स का डिफरेंस हम देख रहे हैं ना, वो n is equal to four से कम वाले हों। तो इसका मतलब इसका आंसर हमें मिल जाता है कि ये गैस डेफिनेटली हीलियम है, ये गैस डेफिनेटली हीलियम है। समझ में आया सवाल? सवाल समझ में आ गया हो, आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करके जाइएगा। और अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे पूछा गया है कि find the maximum angular speed of the electron of hydrogen atom in stationary orbit. तो जो हमारे पास स्टेशनरी ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं उसका मैक्सिमम आपको एंगुलर स्पीड बताना है। तो एंगुलर स्पीड बताने के लिए मैं ये रिलेशन इस्तेमाल कर सकता हूं कि जो एंगुलर मोमेंटम होता है, देखिए मुझे कैसे दिमाग में आया कि एंगुलर मोमेंटम, दिमाग में ऐसे आया कि जब ऑब्जेक्ट रोटेट करते थे तो कौन सा चैप्टर हम पढ़ रहे थे सोचो, हमने सर्कुलर मोशन में देखा, हमने रोटेशन में देखा, है ना। तो रोटेशन में जब कोई पार्टिकल घूमता है तो उसका एंगुलर स्पीड आता है और एंगुलर काइनेटिक एनर्जी आती है, एंगुलर मोमेंटम आता है। अब एंगुलर मोमेंटम यहां पे फटाक से ध्यान आ गया कि एंगुलर मोमेंटम जो है वो N H upon two pi के बराबर होता है। तो यहां से मैंने लिख दिया M V R is equal to N H upon two pi. समझ गए नहीं, रिलेशन जानते हैं। यहाँ पे जो v है बेटा इसे मैं आर ओमेगा के बराबर लिख देता हूँ। V को जो है आर ओमेगा लिख सकता हूँ बिकॉज इलेक्ट्रॉन जो है एक प्योर सर्कुलर मोशन कर रहे हैं तो v को आर ओमेगा लिखा जा सकता है। रोलिंग होती तो नहीं लिख सकते थे v को आर ओमेगा, डिपेंड करता है यदि स्टेशनरी सरफेस पर रोलिंग है तो v is equal to R omega लिख सकते हैं और कोई एक्सेलरेशन नहीं है तो समझ गए कि v को आर ओमेगा लिख सकते हैं। यहाँ पे ये आ जाएगा आपके पास आर ओमेगा, ये आ जाएगा आपके पास r is equal to N H upon two pi. तो यहाँ पे आ जाएगा आपके पास m r square omega is equal to N h upon two pi. तो यहाँ से ओमेगा की वैल्यू आपको मिल जाती है N h upon two pi m r square. अब आर की वैल्यू हम जानते हैं कितनी होती है, आर जो है हमारे पास रेडियस है उस ऑर्बिट की और ये वैल्यू होती है zero point five two nine Z by N square, ये आती है आपके पास एंगस्ट्रॉम में। तो हमें एग्जैक्ट वैल्यू बतानी है। हाइड्रोजन हमारे पास एटम है तो z की वैल्यू तो ऑलरेडी वन के बराबर हो चुकी है।
तो भैया यहाँ देखिए कि यदि मैं ओमेगा की वैल्यू को लिखता हूं तो आपको मिलता है N H upon two pi M का आर का स्क्वायर, यानी कि 0.529 एंगस्ट्रॉम जो है इसे मीटर में बदल दीजिए ten to the power minus ten, और इंटू यहां आ जाएगा आपके पास एन स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो यहां आपको मिल जाता है omega is equal to N H upon two pi M, और यहां पर आ जाएगा 0.529 into ten raise to the power minus ten का स्क्वायर, और यहां पर आ जाएगा N raise to the power four. तो यहाँ एन से पावर जो है तीन चली जाती हैं, तीन चली जाती हैं। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, क्या हमें इसको मैक्सिमाइज यदि करना है तो ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, सिर्फ इसको चेंज कर सकते हैं। तो n की वैल्यू को हमें सबसे छोटा रखना होगा, तो n की सबसे छोटी वैल्यू कितनी हो सकती है, 1 के बराबर हो सकती है। इसको मैक्सिमाइज करने के लिए इसको हमें मिनिमम रखना होगा, n की मिनिमम वैल्यू हो सकती है 1 के बराबर, तो इसे 1 के बराबर रख दिया जाएगा, तो ये 1 क्यूब जो है 1 के बराबर होगा, तो हमारा आंसर आ जाएगा omega max is equals to h की वैल्यू सब जानते हैं 6.6 into ten raise to the power minus thirty four divided by two pi into M nine point one into ten raise to the power minus thirty one, और ये zero point five two nine into ten raise to the power minus ten का स्क्वायर। सॉल्व कर लीजिएगा, आपको आंसर मिल जाता है maximum angular speed of the electron. Maximum angular speed का रिलेशन आपको मिल जाएगा। ठीक है, समझ में आया। अब आगे बढ़ते हैं।